दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं full wave rectifier की, जिसको हम करेंगे VIRTUAL LAB की मदद से। और हाँ दोस्तों, full wave rectifier को समझने से पहले हाफ वेव rectifier को समझना बहुत ज़रूरी है। तो इस पर मैं एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं, तो आप आई बटन पर क्लिक करके ऊपर देख सकते हैं। यहाँ पर आपको वो वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा। आप सबसे पहले इस वीडियो को देख लें और उसके बाद इस वीडियो को आप देखें। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत करते हैं, क्योंकि यहाँ पर होगी सिर्फ और सिर्फ मुद्दे की बात। तो सबसे पहले आपको टाइप करना है गूगल में VIRTUAL LAB, या फिर आप ये लिंक टाइप कर सकते हैं triple W dot V lab dot C O dot in. इसके बाद आपको काफ़ी सारे इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट्स के नाम यहाँ पर दिख जाएंगे, electronics, computer science, electrical, mechanical, civil and physical science. तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है इलेक्ट्रॉनिक्स पर। तो चलिए यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। तो क्लिक करने के बाद ये पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको काफ़ी सारी VIRTUAL LAB मिल जाएंगी। तो आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे आपको एक लैब मिल जाएगी जिसका नाम होगा बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स लैब। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद आपका ये पेज ओपन हो जाएगा और नीचे आपको मिल जाएगा लिस्ट ऑफ एक्सपेरिमेंट्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी सारे एक्सपेरिमेंट्स ऑलरेडी गिवन हैं। तो नंबर सेवन पर आपको मिल जाएगा full wave rectification. तो सिंपली इस पर आपको क्लिक करना है। तो इसके बाद आपका ये पेज ओपन हो जाएगा और आप देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। तो दो मिनट हम बात कर लेते हैं इसकी थ्योरी की। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता देता हूं कि rectifier का काम होता है AC to DC convert करना, that means alternating current को DC में कन्वर्ट करना। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर दो मेथड्स के बारे में डिस्कस किया गया है। पहला है सेंटर टेप्ड और दूसरा है ब्रिज फुल वेव। तो हम आज इसी के बारे में बात करने जा रहे हैं, ब्रिज full wave rectification. और दोस्तों ये है हमारा bridge rectifier सर्किट। तो इसके अंदर हमने यूज किए हैं चार डायोड, आप देख सकते हैं इनको नाम दिया है D4, ये है D4 और ये है D1 और ये है D3 और ये है D2। और दोस्तों इसको नाम दिया गया है bridge rectifier क्योंकि it looks like a bridge. आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ब्रिज की तरह ही दिखता है, तो इसलिए इसको नाम दिया गया है bridge rectifier. क्योंकि अगर हम बात करें इसके साइज और कॉस्ट की तो वो होती है काफ़ी ज़्यादा कम, तो इसलिए हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं bridge rectifier को। और हाँ दोस्तों, अगर हम बात करें इस सर्किट के वर्किंग की, तो सबसे पहले आपको समझना होगा कि ये जो डायोड्स हैं उनको हमने किस तरीके से लगाया है और जब सप्लाई यहाँ पर मिलेगी तो कौन सा डायोड काम करेगा और कौन सा नहीं। आपको सिर्फ इतनी ही बात समझनी है और आपका काम हो जाएगा, आपको कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। तो इस सर्किट को कंप्लीट करने के लिए यहाँ पर हमने यूज़ किया है AC सोर्स।
और यहाँ पर हमने यूज़ किया है लोड रेसिस्टर और इसके अक्रॉस आपको मिल जाएगा वोल्टेज आउटपुट। तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप एक बार के लिए सिर्फ इन डायोड्स पर अपनी नज़र बनाए रखें, क्योंकि अगर मैं बात करूँ कि सप्लाई जब यहाँ से आ रही होगी, जिस टाइम सप्लाई यहाँ से आ रही होगी, तो ये जो वाला डायोड है ये होगा फॉरवर्ड बायस्ड में, ठीक है। तो सप्लाई आपकी यहाँ से पास होके कुछ इस तरीके से जाने वाली है। क्यों? क्योंकि ये वाला जो डायोड है वो भी कैसा होगा, रिवर्स बायस्ड, और ये वाला भी कैसा है, रिवर्स बायस्ड। तो सप्लाई आपकी यहाँ से होते हुए, ठीक है, अब ये फॉरवर्ड बायस में हो चुका है तो यहाँ से भी पास हो जाएगा आपका करंट। तो सर्किट आपका इस तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। या फिर मैं बोल सकता हूँ कि आपका D4 और D3 ओपन सर्किट की तरह काम करेंगे, क्योंकि यहाँ से कोई भी करंट पास नहीं होगा, ठीक है। तो ये ना के बराबर हैं। तो करंट कहाँ से पास हो रहा है आपका, D2 और D1 से, ठीक है, क्योंकि ये दोनों जो डायोड हैं अभी फिलहाल फॉरवर्ड बायस में है। तो इस तरीके से आपका पॉजिटिव हाफ साइकिल में सर्किट कंप्लीट होगा। और अगर मैं बात करूं नेगेटिव हाफ साइकिल की, तो उस केस में कैसा होगा, क्या आप मुझे बता सकते हैं? देखिए इस तरीके से आपका यहां से होता हुआ आपका करंट कुछ इस तरीके से आपका सर्किट कंप्लीट होगा। तो ये कौन सा केस होगा आपका, नेगेटिव हाफ साइकिल का। तो चलिए दोस्तों अब इस सर्किट को परफॉर्म करते हैं VIRTUAL LAB की मदद से, जहां पर हम इसकी SIMULATION कर सकते हैं और आउटपुट हमें मिल जाएगा। तो इस सर्किट को सिमुलेट कराने के लिए आपको यहां पर क्लिक करना है। तो जल्दी से यहां पर क्लिक कर दीजिए SIMULATION। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, एक है FULL WAVE RECTIFIER, दूसरा है full wave rectifier draw circuit. तो यहाँ पर हम सीधा इसको परफॉर्म करते हैं FULL WAVE RECTIFIER पर, क्योंकि सर्किट के बारे में तो मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया है। को यहाँ पर मिल जाएगा सर्किट, आप देख सकते हैं ये है आपका सर्किट, और यहाँ पर मिल जाएंगे आपको नीचे कंट्रोल्स, और यहाँ पर आपको मिल जाएगा इंस्ट्रक्शन, नीचे है ऑसिलोस्कोप, और नीचे आपको चैनल्स मिल जाएंगे। तो चलिए इनके बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर इंस्ट्रक्शन को रीड कर लेना है। आप जल्दी से इनका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इनको पढ़ लीजिए, क्योंकि मैं ऑलरेडी पढ़ चुका हूँ, हमको डायरेक्ट यहाँ पर अप्लाई करना है। तो आप एक बार इनको रीड कर लीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है आपका BRIDGE RECTIFIER। तो सबसे पहले आपको आरएल का वैल्यू लेट्स से यहाँ पर चेंज करना है, मैंने रख दिया है 200 ओम्स, और उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे ऑन करना है इसको, ठीक है। ऑन जैसे ही आप करते हैं यहाँ पर आपको एक्सिस मिल जाएगा, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, ओके। इसके बाद आपको साइन वेव पर क्लिक करना है, जो बेसिकली आपका इनपुट होगा, ओके।
तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं साइन वेव पर, यहाँ पर आपको इनपुट वेवफॉर्म दिख जाएगी। इसके बाद आपको क्लिक करना है ऑसिलोस्कोप, जहाँ पर आपको आउटपुट मिलने वाला है। तो मैं इस पर क्लिक करता हूं तो आपको यहाँ पर रेक्टिफाइड आउटपुट मिल जाएगा, जो बेसिकली एक्चुअल में आउटपुट है। ओके, तो यहाँ पर आपकी दोनों वेवफॉर्म पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही रेक्टिफाई हो चुकी है। ओके, तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं कुछ कंट्रोल्स की। यहाँ पर मिल जाएगा आपको एम्पलीट्यूड, चाहे वो इनपुट का हो, इनपुट वेवफॉर्म का या फिर आउटपुट वेवफॉर्म का, आप उसको वेरी कर सकते हैं। तो लेट्स से यहाँ पर आपको मिल जाता है फ्रीक्वेंसी, और मैं यहाँ पर जो इनपुट है उसका चेंज करना चाहता हूँ पैरामीटर एम्पलीट्यूड, तो एम्पलीट्यूड को भी आप वेरी कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। इसको सिर्फ आपको मूव करना है। ओके, तो यहाँ पर एम्पलीट्यूड भी वेरी हो जाएगा। और अब यहाँ पर हम कर लेते हैं फ्रीक्वेंसी को चेंज, तो वो भी चेंज हो जाएगी और उसी हिसाब से आपको आउटपुट भी मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको मिल जाता है चैनल वन, तो इस पर अगर आप क्लिक करते हैं चैनल वन पर, तो यहाँ पर आपको इनपुट वेवफॉर्म मिल जाएगी। और चैनल टू पर क्लिक करते हैं तो आपकी जो आउटपुट वेवफॉर्म है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। Okay, and this is your ground. Okay, यहाँ पर देखें राइट साइड में यहाँ भी आपको कुछ कंट्रोल्स मिल जाते हैं। तो चैनल वन जो है बेसिकली आपका जो इनपुट वेवफॉर्म है, ठीक है, साइन वेव है, उसके लिए हम यूज़ कर सकते हैं। तो पोजीशन वाई को आप वेरी कर सकते हो यहाँ पर इस तरीके से अप एंड डाउन कर सकते हो, और यहाँ पर आप वोल्टेज को वेरी कर सकते हो। ओके, और यहाँ पर आपको मिल जाता है चैनल टू के लिए पोजीशन वाई को आप अप एंड डाउन करके वेरी कर सकते हैं, ठीक है। और इसकी वोल्टेज को भी आप कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। बहुत आसान है इसको कंट्रोल करना। और यहाँ पर टाइम के रिस्पेक्ट में आप इसको पोजीशन को चेंज कर सकते हो। ओके, और यहाँ पर आपको नीचे मिल जाते हैं कुछ mathematical formulas. V R M S का जो फॉर्मूला है वो है V M upon root two, और वी एम बेसिकली है पीक वोल्टेज, ठीक है, जो हाईएस्ट वोल्टेज है वो आपकी पीक वोल्टेज होगी। और यहाँ पर आपको मिल जाता है कैलकुलेटर, ठीक है, this is your virtual calculator. आप इसकी मदद से कैलकुलेशन कर सकते हैं और वैल्यूज़ को फाइंड कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहा होगा, और इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप इस चैनल को Subscribe करना ना भूलें। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Thank you so much for watching.